नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने real news चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर में। बजट 2021, क्या कल से ही महंगी होगी शराब? जाने क्या हुआ सस्ता, क्या महंगा। जी हां दोस्तों, सरकार ने बजट में शराब पर 100% का एग्री इंफ्रा सेस लगाया है। यह सेस 2 फरवरी 2021 से ही अमल में आ जाएगा। हालांकि कई अन्य वस्तुओं पर सीमा शुल्क दर में भी बदलाव किया गया है। देखें पूरी लिस्ट। आम बजट 2021-22 में सरकार ने स्वास्थ्य पर अपने खर्च को बढ़ाया है, लेकिन इस खर्च की भरपाई के लिए बहुत से उत्पादों पर सीमा शुल्क में घट बढ़ की गई है। साथ ही बहुत सी वस्तुओं पर एग्री इंफ्रा सेस भी लगाया है, जो 2 फरवरी 2021 से ही लागू हो रहा है। जानते हैं और क्या-क्या महंगा और सस्ता हुआ बजट में। शराब पीना होगा महंगा। सरकार ने घोषणा की है कि नया एग्री इंफ्रा डेवलपमेंट सेस कल से ही लागू हो जाएगा। इस हिसाब से कल से शराब पीना भी महंगा होगा, क्योंकि क्योंकि बजट में अल्कोहलिक बेवरेज पर 100% एग्री इंफ्रा सेस लगाया है। पेट्रोल डीजल भी महंगे। बजट में पेट्रोल पर दो दशमलव पाँच रुपये प्रति लीटर और डीजल पर चार रुपये प्रति लीटर के हिसाब से एग्री इंफ्रा सेस लगाया गया है। ऐसे में इनकी कीमत कल से ही बढ़ने की संभावना है। खाने के तेल पर सेस पर महंगाई का असर नहीं। सरकार ने कच्चे दाम तेल पर सत्रह दशमलव पाँच फीसदी एग्री इंफ्रा सेस, कच्ची सोयाबीन और सूरजमुखी तेल पर बीस फीसदी का सेस लगाया है, लेकिन ग्राहकों पर इससे कीमतों का अतिरिक्त भार न पड़े, इसके लिए इन पर बेसिक कस्टम ड्यूटी में कटौती की गई है। अप्रैल से सस्ता हो सकता है सोना चांदी। बजट में सोने और चांदी पर उत्पाद शुल्क दरों में कटौती की गई है। इसे बारह दशमलव पाँच फीसदी से घटाकर सात दशमलव पाँच फीसदी कर दिया गया है। वहीं सोने चांदी के बिस्कुटों पर भी सीमा शुल्क घटाया गया है। ऐसे में सोने चांदी के सस्ते होने की संभावना है। हालांकि सरकार ने इसी के साथ सोने और चांदी पर दो दशमलव पाँच प्रतिशत का एग्री इंफ्रा सेस लगाया गया है। इससे तत्काल आधार पर सोने चांदी की कीमतें बढ़ने की उम्मीद है। इसी के साथ रत्न और नग इत्यादि पर भी सीमा शुल्क को बढ़ाकर पंद्रह फीसदी किया गया है। ऑटो पार्ट्स महंगे, सस्ते हो सकते हैं वाहन। सरकार ने बजट में चुनिंदा ऑटो पार्ट्स पर कस्टम ड्यूटी सात दशमलव पाँच फीसदी और दस प्रतिशत से बढ़ाकर पंद्रह प्रतिशत कर दी है। वहीं नट बोल्ट्स पर भी सीमा शुल्क को दस फीसदी से बढ़ाकर पंद्रह फीसदी कर दिया गया है। इससे वाहनों के महंगे होने की संभावना कम ही है। इसकी वजह सरकार ने स्टील सेक्टर के लिए कस्टम ड्यूटी को घटाकर सात दशमलव पाँच प्रतिशत कर दिया है। साथ ही वाहन स्क्रैप पॉलिसी भी घोषित की है, जिससे वाहनों की कीमत घट सकती है। सेब, खाद, चमड़ा भी महंगा। सरकार ने चमड़ा पर सीमा शुल्क को दस फीसदी कर दिया है। यह पहले शून्य था। वहीं सेब पर पैंतीस फीसदी और खाद पर पाँच फीसदी का एग्री सेस लगाया है। सूती कपड़े महंगे, सिंथेटिक सस्ते। बजट प्रावधान लागू होने के बाद आपका आंकड़े खरीदने का, कपड़े खरीदने का शौक महंगा हो सकता है। सरकार ने कपास पर सीमा शुल्क को शून्य से बढ़ाकर पाँच प्रतिशत और कच्चे रेशम पर दस प्रतिशत से पंद्रह प्रतिशत कर दिया है। हालांकि नायलॉन के धागे पर उत्पाद शुल्क सात दशमलव पाँच प्रतिशत से घटकर पाँच प्रतिशत रह गया है। मोबाइल रेफ्रिजरेटर चार्जर भी महंगे। बजट में मोबाइल से जुड़े विभिन्न कलपुर्जों पर भी सीमा शुल्क को शून्य से बढ़ाकर दो दशमलव पाँच फीसदी किया गया है। वहीं प्रिंटेड सर्किट बोर्ड, चार्जर निर्माण के उपकरण, lithium ion battery, refrigerator, air conditioner के compressor, LED bulb, solar inverter, solar लालटेन पर भी सीमा शुल्क में बढ़ोतरी हुई है।
आत्मनिर्भर भारत के लिए बढ़ा सीमा शुल्क। सरकार ने आम बजट 2021-22 को आत्मनिर्भर भारत पर केंद्रित रखा है, इसलिए विभिन्न वस्तुओं पर सीमा शुल्क दरों में परिवर्तन किया गया है। इससे घरेलू उद्योग को बढ़ावा मिलने और आयात पर निर्भरता कम करने में मदद मिलेगी।